अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर हमने 1.5 किलो दुम्बे का गोश्त लिया है। यहाँ पर आज हम मटन रोस्ट बनाने लगे, जिसको namkeen gosht कहते हैं, वो हम रेडी करने लगे हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने 1.5 किलो गोश्त को धोकर रख लिया और इसके अंदर 1 चाय का चम्मच नमक लगाएंगे। नमक लगाने के बाद अच्छी तरह से इस गोश्त के अंदर नमक की मिक्सिंग कर लेंगे। पहले अच्छी तरह से हम गोश्त को नमक लगा लेंगे। इसका जो मेन चीज़ है मटन रोस्ट की, या कह लें नमक वाले गोश्त की, इसकी जो मेन चीज़ है वो नमक है, इसलिए हम पहले मटन को अच्छी तरह से नमक लगा लेंगे। यहाँ पर हमने एक मिट्टी का बर्तन इस्तेमाल करें रोस्ट बनाने के लिए। अच्छी तरह से हम नमक लगाने के बाद गोश्त को इसके अंदर शामिल कर लेंगे। यहाँ पर हम रोगन के अंदर मटन रोस्ट को रेडी करने लगे। यहाँ पर हमने ये एक पीस लिया है, इसको भी इसके साथ रख देंगे। और ये थोड़ी सी हमने रोगन की बोटियाँ ली हैं, ये भी दुम्बे की जो होती है चक्की के अंदर चर्बी, वो उसके अंदर साथ रख देंगे। अब इसके अंदर लहसुन के जोई शामिल करेंगे। यहाँ पर मैंने 10 से 15 लहसुन के जोई इसके अंदर डाल दिए हैं। अब 2 टमाटर इसके अंदर रखेंगे, साथ 1 अदद प्याज रखेंगे और थोड़ा सा कटा हुआ ये अदरक इसके अंदर डाल देंगे। छुरी की मदद से थोड़ा सा हम इसको बना काट लेंगे पहले, ताकि इजीली खुल जाए। अब ये हम आटा साइड निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त जो हमारा मटन रोस्ट है वो रेडी हो गया है। इसकी एक बोटी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए जो हमारा गोश्त है कितना अच्छा टेंडर हुआ है। अब हम इसको प्लेट में निकालेंगे। यहाँ पर जो हमारा मटन रोस्ट है रेडी हो गया। अगर आपने यहाँ तक मेरी वीडियो देख लिया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। वीडियो देखने के लिए thank you. अल्लाह हाफिज़।